दोस्तों कैसे हो? फाइनली मैं आ गई एक न्यू vacancy की अपडेट लेकर और इसमें हम बात कर रहे हैं जिस vacancy की वो बहुत ही खास है और ये vacancy आई है आईआईटी दिल्ली के डिपार्टमेंट से और यहाँ पर 89 Assistant Administrative Officer, Junior Engineer व अन्य काफ़ी सारे पदों पर vacancy आई है, जिसके लिए graduate, BTech, BCom, diploma, PG apply कर सकते हैं। सैलरी यहाँ पे मिलती है उनतीस हज़ार दो सौ रुपये से दो लाख पंद्रह हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ की और यहाँ पे ऑल इंडिया से लोग अप्लाई कर सकते हैं, मेल या फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं, वह एक्सपीरियंस कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं, दोनों के लिए पोस्ट है। आज हम जानेंगे सारे डिटेल्स इस वीडियो में, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए लास्ट तक। दोस्तों यहाँ पे vacancy आई है Indian Institute of Technology IIT Delhi के डिपार्टमेंट से। ये एक सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है, केंद्र सरकार की भर्ती है, जिसके लिए ऑल इंडिया से लोग अप्लाई कर सकते हैं। आप चाहे कहीं भी रहते हो, किसी भी राज्य में रहते हो, आप इस vacancy का फॉर्म भर सकते हो। यहाँ पे पोस्ट कौन-कौन से हैं, तो यहाँ पे बहुत सारे पोस्ट हैं। यहाँ पे assistant registrar, assistant administrative officer, administrative assistant, junior accounts and audit officer, accounts and audit assistant, superintending engineer, assistant executive engineer civil, junior engineer civil, assistant executive engineer electrical, junior engineer electrical व एप्लीकेशन एनालिस्ट के पोस्ट हैं। और यहाँ पे टोटल vacancy है 89। इसके लिए आयु सीमा क्या मांगी गई है, तो दोस्तों यहाँ पे आयु सीमा मांगी गई है assistant registrar, assistant executive engineer के लिए मैक्सिमम 45 साल, assistant administrative officer, junior accounts and audit officer के लिए मैक्सिमम 35 साल, assist, administrative assistant, accounts and audit assistant के लिए मैक्सिमम 30 साल, सुपरिटेंडिंग इंजीनियर के लिए मैक्सिमम 55 साल व junior engineer and application analyst के लिए मैक्सिमम 35 साल। दोस्तों ये जनरल की आयु सीमा है, एस सी एस टी को 5 साल का, ओबीसी को 3 साल का आयु में छूट है। अगर हम बात करते हैं इसकी सैलरी पैकेज की, तो सैलरी यहाँ पे मिलती है उनतीस हज़ार दो सौ रुपये से दो लाख पंद्रह हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ की। और इसके लिए कौन अप्लाई कर सकते हैं, तो दोस्तों यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट के लिए ग्रेजुएट इन एनी डिसिप्लिन वाले अप्लाई कर सकते हैं। B A, B com, B S C, B tech कोई भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वहीं अकाउंट्स एंड ऑडिट असिस्टेंट के लिए बी कॉम वाले अप्लाई कर सकते हैं। बाकी सारे पोस्ट के लिए दोस्तों यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा गया है, कौन-कौन से अप्लाई कर सकते हैं, तो यहाँ पे ग्रेजुएशन, पीजी डिग्री, एमकॉम वाले, बीटेक वाले, एमटेक वाले अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन सबके साथ एक्सपीरियंस होगा। सिलेक्शन यहाँ पे बेस्ड होगा रिटन टेस्ट, इंटरव्यू पर और एप्लीकेशन फीस है यहाँ पे जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस ग्रुप ए के पोस्ट के लिए एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी पाँच सौ रुपये, वहीं ग्रुप बी एंड सी के पोस्ट के लिए रहेगी दो सौ रुपये। वहीं आपको S C S T, P W D व वीमेन के लिए एप्लीकेशन फ़ीस बिल्कुल फ्री है सारे कैटेगरीज के लिए। और यहाँ पे जॉब लोकेशन रहेगा दिल्ली। इसको अप्लाई करने का डेट है सत्रह फरवरी से बीस मार्च के बीच में। फॉर्म आपको ऑनलाइन भरना है। फॉर्म भरने के लिए आपको इस वेबसाइट पे आना होगा। सबसे पहले यहाँ से इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करके पढ़ना होगा और फॉर्म भरने के लिए आपको इस लिंक पे क्लिक करके इसका फॉर्म भरना होगा। इस वेबसाइट पे कैसे आओगे आप, तो सिंपली आपको जाना है गूगल पे, टाइप करना होगा recruitment hub डॉट इन। आप देख सकते हो स्पेलिंग स्क्रीन पर। और यहाँ पे सबसे पहले हमारी वेबसाइट आ जाओगी, गूगल पे सर्च करोगे तो आपको इस वेबसाइट को खोलना है और ऊपर जाना है सर्च बार पे, यहाँ पे टाइप करना होगा आईआईटी दिल्ली, क्योंकि हमको आईआईटी दिल्ली की vacancy ढूंढना है तो हम इसको सर्च करेंगे। तो दोस्तों ये vacancy सबसे ऊपर आ जाएगी, आप देख सकते हो यहाँ पे सबसे ऊपर ये vacancy आ गई है। सिंपली आपको इसको खोल लेना है और आपको मालूम है कि इसके लास्ट में लिंक दिया हुआ है फॉर्म भरने का, आपको सिंपली इस लिंक पे क्लिक करके इस vacancy का फॉर्म भरना होगा। अगर अभी भी कोई सवाल है तो कमेंट करके पूछ सकते हो। इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।